नमस्कार दोस्तों, मैं राहिला रहमान आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ हमारी इस खास सीरीज में जिसका नाम है Aimil health care helping in leucoderma यानी सफेद दाग। दोस्तों, किसी भी बीमारी का इलाज क्यों ना हो, एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट बन जाती है और वो है पेशेंट का रिस्पॉन्स। जी हाँ, हम अक्सर देखते हैं कि एक ही मेडिसिन किसी एक इंसान को जल्दी फ़ायदा पहुंचाती है तो वहीं दूसरे इंसान को काफ़ी वक्त लग जाता है फ़ायदा पहुंचने में। और अगर बात करें सफ़ेद दाग की तो उसके इलाज में भी पेशेंट का रिस्पॉन्स बहुत अहम बन जाता है। तो चलिए आज इसी अहम चीज़ पर बात करेंगे और आपको बताएंगे कि वो कौन से फैक्टर्स हैं जो रिस्पॉन्स को इफ़ेक्ट करते हैं। और इसमें हमारी मदद करेंगी जानी मानी ल्यूकोडर्मा एक्सपर्ट डॉक्टर नितिका कोहली, जो जुड़ी हैं Aimil health care and research centre से।
Aimil health care and research centre, जिसने शुरू किया एक रेवोल्यूशन और डीआरडीओ के साइंटिस्ट्स की रिसर्च को आधार बनाकर सफेद दाग मैनेजमेंट के क्षेत्र में जगाई एक नई संभावना। Aimil health care and research centre का ये प्रयास आज एक महाअभियान बन चुका है। एक्सपर्ट टीम ऑफ डॉक्टर्स के समर्पण और अथक प्रयासों से अब तक सफेद दाग से पीड़ित 20,000 से ज्यादा लोगों की जिंदगी बदल चुकी है। सफेद दाग के खिलाफ इस महाअभियान का नेतृत्व कर रही हैं Aimil health care and research centre की leading Ayurvedic expert doctor Nitika Kohli.
दोस्तों, डॉक्टर नितिका कोहली आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। आइए सबसे पहले हम उनका स्वागत करते हैं। Doctor Nitika, welcome to our show.
Thank you Rahila.
Doctor Nitika, आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही अहम मुद्दे पर, यानी कि रिस्पॉन्स के बारे में। लेकिन उससे पहले मैं अपने दर्शकों से रूबरू होना चाहूँगी और उनसे कहना चाहूँगी कि आप भी हमसे जुड़ सकते हैं, डॉक्टर नितिका से खुद बात कर सकते हैं। बस आपको करना ये है कि आपके टीवी स्क्रीन पर जो नंबर दिखाई दे रहे हैं उन पर कॉल कीजिए और ख़ुद बात कीजिए डॉक्टर नितिका से। डॉक्टर नितिका, जैसा कि मैंने कहा कि एक इंसान को ज़्यादा वक्त लग जाता है और किसी को बहुत जल्दी फ़ायदा पहुंच जाता है, ऐसे में अगर सफ़ेद दाग की हम बात करें तो आपके ट्रीटमेंट के दौरान कितना वक्त लगता है रिस्पॉन्स आने में?
जैसे राहिला आपने कहा ही है कि आ, किसी पेशेंट को जल्दी आराम आता है, किसी को थोड़ा देर से आता है।
जी।
तो आ, हमारी दवा के साथ आ, जो सबसे पहला रिस्पॉन्स है, आई थिंक वो पेशेंट को यही दिखता है कि जो उसके दाग हैं वो गुलाबी होने लगते हैं। ये फर्स्ट स्टेप टू रिकवरी है। बट पूर अगर हम बात करें पिगमेंटेशन की, जो हमें मेलानिन सिंथेसिस वहाँ पर करवाना है या अगर कहें कि नॉर्मल स्किन जो वहाँ पर आनी शुरू होती है, वो भी पेशेंट टू पेशेंट वेरी करती है कि वो किस तरह से रिकवरी आएगी।
हम्म।
कई बार उसमें छोटी छोटी बिंदी की तरह काले काले धब्बे या नॉर्मल स्किन कलर की तरह धब्बे पड़ने लगते हैं और कई बार साइड से वो जो पैच है वो सिकुड़ने लगता है और कई बार वो जो हल्के हल्के पैचेस हैं वो धुंधलाहट की तरफ हेजी जैसे मतलब दिखने लगते हैं।
अच्छा। हम्म, हम्म, हम्म।
तो आ, कई बार पेशेंट इससे भी परेशान हो जाते हैं कि आ, उनके दाग ऐसे ठीक हो रहे हैं फ़लाने पेशेंट के, मेरे को ऐसे नहीं दिख रहा है।
हम्म।
तो कई पेशेंट्स में ये तीनों चीज़ें एक साथ हो रही होती हैं, इसको हम मॉनिटर नहीं कर सकते हैं।
हम्म, हम्म।
ये आपकी स्किन पे डिपेंड करता है कि हीलिंग प्रोसेस कैसे होगा। और कई बार किसी पेशेंट में सिर्फ एक तरह से ही रीपिगमेंटेशन हो रही होती है, मतलब दाग सिर्फ धुंधलाहट में जाएंगे, रंग हल्का होता हुआ दिखेगा, गुलाबी होते हुए दिखेंगे।
हम्म, हम्म।
कई बार सीधा ही वो जो काले काले धब्बे हैं या जो पिगमेंटेशन है वो होने लगती है।
हम्म, हम्म।
तो ये जो रिस्पॉन्स है हमारी दवा का, आमतौर पे दो महीने में, दो से तीन महीने में जिन लोगों के दाग स्टेबल हैं, बढ़ नहीं रहे हैं, उनको पिंकिशनेस दिखनी शुरू हो जाती है।
जी। हम्म, हम्म, हम्म।
और अगर कुछ लोगों के दाग ऑलरेडी बढ़ रहे हैं तो सबसे पहले तो हम यही एम करते हैं कि उन दागों की जो प्रोग्रेशन है, जो बढ़ने की स्पीड है, उसको कम किया जाए।
हम्म, हम्म।
बट ये सब सारी बातें राहिला तभी पूरी हो सकती हैं अगर पेशेंट अपना फर्स्ट डे से ही जो ट्रीटमेंट स्टार्ट करते हैं तो अपनी diet को जैसे तब मेंटेन करते हैं फर्स्ट डे से, वो through out the treatment maintain करें।
जी।
तो जो उनका एफर्ट है वो थ्रू आउट द ट्रीटमेंट वो एक सेम आई थिंक लेवल पे रहना चाहिए, सेम उसी जोश से उनको वो सब चीज़ें करनी चाहिए।
डॉक्टर नितिका, यहाँ पर रिस्पांस की हम बात कर रहे हैं और रिस्पांस करते करते हमारे कॉलर हमें रिस्पांस दे रहे हैं, पहले उनको रिस्पॉन्ड करते हैं।
जी।
हेलो, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
हेलो। Thank you.
आपका नाम जान सकती हूँ?
मैं प्रीति बोल रही हूँ।
प्रीति जी, कहाँ से बोल रही हैं आप?
मैं आगरा से बात कर रही हूँ।
अच्छा प्रीति जी, डॉक्टर नितिका से आप बात करना चाहती होंगी?
जी जी बिल्कुल।
आपकी आवाज़ वो सुन सकती हैं, बात कीजिए।
नमस्कार प्रीति जी, कैसी हैं आप?
मैं अच्छी हूँ।
हाँ जी।
आपसे कुछ सवाल पूछना चाहती हूँ।
हाँ जी, बिल्कुल पूछें।
डॉक्टर साहब, पिछले पाँच छः साल से मुझे white patches का प्रॉब्लम है।
ओके।
इसके लिए मैंने काफ़ी ट्रीटमेंट लिया और फ़िलहाल मैं एलोपैथिक ट्रीटमेंट ले रही हूँ।
हम्म हम्म। ओके।
जिसके वजह से मेरी स्किन बहुत रेड और हार्ड हो गई है।
ये जो आप बता रही हैं रेडनेस और जो हार्डनेस, हार्डनेस भी हो रही है आपको स्किन में?
हाँ जी, हाँ जी।
हाँ जी, तो ये जो हार्डनेस है वो स्किन को कहीं ना कहीं डैमेज कर रही है दवाई, इसीलिए हो रहा है। और अगर हम रेडनेस की बात करें तो वो पिंकिशनेस बहुत अच्छा साइन होता है, गुलाबी रंग होता है, हल्का गुलाबी, वो बहुत अच्छा साइन होता है।
हाँ जी।
बट लाल, बहुत ज़्यादा सुर्ख लाल होना, स्किन का हार्ड होना, वो आई थिंक शो कर रहा है कि जो दवाएं आप यूज़ कर रही हैं वो आपकी स्किन को डैमेज कर रही हैं। पहले तो आपकी स्किन को heal करना पड़ेगा हमें, हमें कुछ ऐसी दवाएं आपको देनी पड़ेंगी जो आपकी स्किन में ताकत देंगी, स्किन को स्ट्रेंथ देंगी दवा को अप्लाई करने के लिए। क्योंकि अगर हम कोई भी दवा आपकी तुरंत हम अप्लाई नहीं करेंगे, और मैं चाहूँगी कि मैं आपकी स्किन की कंडीशन को पहले देख पाऊँ, ठीक है, ये आप अपने शब्दों में मुझे बता रही हैं कि हार्ड और रेडनेस है।
हाँ जी।
एज अ डॉक्टर मैं देखना चाहूँगी कि स्किन की क्या कंडीशन है। तो अगर आप आगरा से आ सकती हैं बहुत अच्छी बात है, नहीं आ सकती हैं आप दागों की फ़ोटोग्राफ मुझे भेज सकती हैं, दवाएं बता सकती हैं ईमेल में कि आप क्या क्या यूज़ कर रही हैं, ताकि मैं आपको आगे गाइड कर पाऊँ कि आपने ट्रीटमेंट कैसे स्टार्ट करना है।
जी डॉक्टर। धन्यवाद डॉक्टर साहब।
Thank you so much, thanks for calling.
Thank you जी।
Preeti ji, हमें कॉल करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you जी।
और दोस्तों, अगर आप भी सफ़ेद दाग की समस्या से जूझ रहे हैं तो आपके पास भी मौका है, आप भी अपने दागों की पिक्चर क्लिक करके हमें ईमेल पे सेंड कर सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस आपके टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है। और हाँ, अगर इस शो के दौरान अभी आपका कोई सवाल है तो भी आप हमसे सीधा जुड़ सकते हैं इन नंबर्स के ज़रिए जो आपके टीवी स्क्रीन पर लगातार दिखाई दे रहे हैं। डॉक्टर नितिका और उनकी पूरी टीम आपकी हेल्प करने के लिए हमेशा तैयार है। डॉक्टर नितिका, आप और आपकी टीम, मैं जितनी भी तारीफ़ करूं यकीनन वो कम होगी। आपने जो इनिशिएटिव लिया है, ना सिर्फ इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए बल्कि लोगों तक पहुंचने का जो आपने ज़रिया निकाला है, ईमेल या फिर फ़ोन नंबर्स या फिर ख़ुद जाकर जो आप कैंप्स लगाते हैं, that is really awesome.
Thank you Rahila.
Doctor Nitika, मैं चाहती हूँ कि इस मौके पर हम आप ही की टीम की मेंबर डॉक्टर भारती से जुड़ें।
जी।
डॉक्टर भारती, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
Thank you Rahila ji, thank you doctor Nitika.
Doctor Bharti, मैं आपसे जानना चाहती हूँ कि जिस जगह पर हम रहते हैं, यानी कि जो हमारा लिविंग एरिया है, क्या वो भी इफ़ेक्ट करता है सफ़ेद दाग के इलाज में?
जी हाँ राहिला जी, आप कहाँ रह रहे हैं इस बात का इफ़ेक्ट सफ़ेद दाग की रिकवरी पर ज़रूर आ सकता है। आपका लिविंग एरिया कैसा है, वहाँ का एटमॉस्फेयर कैसा है, या वहाँ पर आपको क्या फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं या नहीं है, इन सब चीज़ों का इफ़ेक्ट जो है वो सफ़ेद दाग की रिकवरी पर आ सकता है। एक तरफ जहाँ बड़े-बड़े शहरों के लोग यूजुअली बड़ी बिल्डिंग्स में रह रहे होते हैं, फ्लैट में रह रहे होते हैं, वो आकर ये कंप्लेंट करते हैं कि हमारे को धूप लेने में बड़ी मुश्किल आती है, धूप की अवेलेबिलिटी नहीं है, तो ऐसे में रिकवरी जो है वो स्लो हो जाती है और कई बार बल्कि देखा जाता है कि धूप की कमी से नए दाग भी आने लगते हैं। तो एक तरफ तो ये मुश्किल आती है, ऐसे लोगों को हम कहते हैं कि आप जहाँ पार्क में जाइए, धूप लगवाइए। दूसरी तरफ ऐसे एरियाज़ भी हैं जहाँ पर बड़ी-बड़ी बिल्डिंग्स तो शायद नहीं है, जो एरियाज़ अभी बहुत अच्छे से डेवलप तो नहीं है, पर वहाँ दूसरी तरह की परेशानियों होती हैं। वहाँ पे कई बार पानी साफ़ नहीं मिलता है और इस वजह से लोग, वहाँ के लोगों को अवेयरनेस कम होती है, वो लोग फ़िल्टर वगैरह कम इस्तेमाल करते हैं, तो देखा जाता है कि उनके पेट में कीड़े अक्सर रहते हैं और इस वजह से रिकवरी स्लो हो जाती है। हाँ, एक अच्छी बात ये और ज़रूर है, जो एरिया अभी कम डेवलप है वहाँ पे क्या है, फास्ट फूड का इतना चलन नहीं है, तो उस वजह से तो सफ़ेद दाग नहीं बढ़ते, लेकिन किसी और वजह से बढ़ते हैं। तो हर एरिया के अपने कुछ नेगेटिव कुछ पॉजिटिव पॉइंट्स हैं। ऐसे में ये तो नहीं हो सकता कि कोई सफ़ेद दाग का पेशेंट अपना एरिया छोड़ के दूसरी जगह ही रहना शुरू कर दे, लेकिन पेशेंट को अवेयर होना ज़रूरी है कि क्या-क्या फैक्टर्स जो हैं वो बाधा पहुंचा सकते हैं, क्या-क्या चीज़ें फ़ायदा दे सकती हैं, उनका वो अगर ध्यान रखे तो हर जगह पर रिकवरी ली जा सकती है।
डॉक्टर भारती, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमसे जुड़ने के लिए और हम तक ये वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन पहुंचाने के लिए।
Thank you Rahila ji, thank you doctor Nitika.
डॉक्टर नितिका, वाकई अगर देखा जाए तो बहुत छोटे-छोटे ऐसे फैक्टर्स हैं जो इफेक्ट करते हैं और हमें उनकी जानकारी तक नहीं होती।
जी।
डॉक्टर नितिका, एक और कॉलर हमसे जुड़ने की कोशिश कर रहे हैं, लगातार घंटी बज रही है, चलिए उनसे बात करते हैं।
जी। हाँ जी।
हेलो, बहुत बहुत स्वागत है आपका M L health care helping in leucoderma में।
हेलो।
आपका नाम?
जी सपना।
सपना जी, कहाँ से बात कर रही हैं आप?
I am calling from Indore.
Okay Sapna ji, doctor Nitika से बात कीजिए।
नमस्कार सपना जी।
नमस्कार डॉक्टर।
हाँ जी।
अम, अ, मेरा एक प्रॉब्लम चल रहा है पिछले सात आठ सालों से। अम, मेरे को सफ़ेद दाग हो गए हैं।
जी।
अ, पहले तो मुझे चेस्ट में, बैक में हो रहा था, बट ग्रेजुअली पिछले एक दो साल से मेरे को फेस पे भी होने लग गए हैं वो।
अच्छा। हम्म हम्म।
तो मुझे किसी ने बताया था इस ट्रीटमेंट के बारे में and it was effective to her.
ओके। हम्म हम्म।
तो आई वांटेड टू आस्क कि अगर मैं ये ट्रीटमेंट लेती हूँ आपका तो इज़ इट पॉसिबल कि uh, मतलब मेरे फेस से पहले निकलने लगे, बिकॉज ऑब्वियसली आई वांट कि मेरे फेस पे ये दाग है, मैं मेरे को बहुत प्रॉब्लम हो रही है इसको एंड I am really scared ये जाएंगे या नहीं जाएंगे।
जी।
तो पॉसिबिलिटी है कि मेरे फेस से जल्दी ही रिकवरी हो जाए और ये हट जाए?
जी। विजिबल एरिया में सपना जी आप चाह, चाहती हैं कि पहले दाग हट जाएं।
एग्जैक्टली, यस।
जी, और आई थिंक इससे पहले आपको, आपको ये चाहना चाहिए कि दाग बढ़ने रुक जाएं। फ़िलहाल तो दाग बढ़ रहे हैं ना?
हाँ जी, हाँ जी, ग्रेजुअली इंक्रीज होते जा रहे हैं।
जी, तो आई थिंक आपका पहला फोकस ये रहना चाहिए कि दाग बढ़ने रुक जाएं। पहले तो ये अ, आपको भी और मुझे भी समझने की ज़रूरत है, हमें ये इन्वेस्टिगेट करना पड़ेगा, एक दूसरे से बात करनी पड़ेगी कि दाग बढ़ क्यों रहे हैं। ये अ, पहला आई थिंक स्टेप ट्रीटमेंट का ये होना चाहिए।
हम्म हम्म।
और ये जो आपको स्ट्रेस हो रहा है कि पहले फेस के दाग चले जाएं, तो आपको आई थिंक ये स्ट्रेस नहीं लेना चाहिए, बिकॉज़ ये अ, जब हम ट्रीटमेंट स्टार्ट करते हैं तो कभी भी ऐसा नहीं मैं बोल सकती हूँ आपको कि एक एरिया के दाग पहले जाएंगे और दूसरे के बाद में जाएंगे, या फेस की अगर मैं बात करूँ तो।
हम्म।
बट ये मत सोचिएगा, आप निराश मत होइएगा ये सुनकर, क्योंकि अ, अक्सर ऐसा होता है कुछ लोग जब दवा लेते हैं तो उनके फेस के दाग बहुत जल्दी रिकवर हो जाते हैं और कुछ लोग अगर दवा लेते हैं तो उनके बाकी एरिया बहुत जल्दी रिकवर होते हैं, फेस बहुत स्लो रिकवर करता है।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म। हाँ जी।
अब ऐसा क्यों होता है? आपके दिमाग में ज़रूर आएगा कि ऐसा क्यों होता है।
राइट।
तो अ, ऐसा इसलिए होता है कि अ, कई कई बार आप कोई ऐसी चीज़ें यूज़ कर रहे होते हैं, कोई मेडिसिन ऑलरेडी आप यूज़ कर रहे होते हैं जिसकी वजह से वहाँ की स्किन जो है डिस्टर्ब हो गई होती है, या फिर ये जो चीज़ें हैं ये आपके और मेरे कंट्रोल से कई बार बाहर होती हैं।
हम्म हम्म।
तो जो चीज़ हमारे कंट्रोल में नहीं है उसके लिए परेशान होने की बात नहीं है। आपको जो चीज़ें कंट्रोल में है, आपके कंट्रोल में है, अ, आपके diet पे ध्यान रखना, जो कि हम बताएंगे आपको ट्रीटमेंट के साथ कि आपको क्या-क्या चीज़ें खानी चाहिए, क्या नहीं खानी चाहिए, और जो दवा लगाने का टाइम है या जो दवा का, अ, जो भी हम आपको रिजीम बताएंगे पूरा, उन सब पे आपका कंट्रोल है।
हम्म
तो वो आपको आई थिंक मैनेज करना चाहिए, उस पर ज़्यादा ध्यान दो बजाय इसके कि ये स्ट्रेस करने की कि कौन से दाग पहले जाएंगे।
हाँ जी। हाँ जी, ठीक है, ठीक है। I am looking forward to the best treatment from you.
हाँ जी।
I will definitely contact. Thank you.
या thanks for calling.
Thank you.
Sapna ji, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमें कॉल करने के लिए।
Okay, thank you.
दोस्तों, आप भी हमें कॉल कीजिए, आपके पास भी ये मौका है डॉक्टर नितिका से बात करने का, उनकी पूरी टीम की हेल्प लेने का। आप इन नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं जो आपकी टीवी स्क्रीन पर लगातार फ्लैश हो रहे हैं। डॉक्टर नितिका, बहुत बहुत शुक्रिया इस सभी जानकारी का देने के लिए आपका।
शुक्रिया राहिला।
दोस्तों, Aimil health care helping in leucoderma में हम हमेशा यही कोशिश करते हैं कि आप तक सफ़ेद दाग से रिलेटेड हर सच, हर सही जानकारी, हर साइंटिफिक जानकारी पहुंचा सकें। उम्मीद है कि आज के एपिसोड में भी आपने काफ़ी कुछ सीखा होगा। अगर अभी भी कोई बात है जो आप हमसे शेयर करना चाहते हैं, कोई ऐसा सवाल जो आपके मन में हो और यहाँ पर हम ना पूछ पाए हों, तो इस शो के बाद भी आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। हमारा पता है
Emil health care and research centre, 2699 main Patel road, west Patel Nagar, opposite metro pillar number 208, New Delhi 110008। हमारे फोन नंबर्स हैं zero eight zero one zero one zero three four three four, zero seven eight six one zero zero three four three four. हमारी ईमेल आईडी है cure at Emil health care dot com. हमारी वेबसाइट है W W W dot Emil health care dot com.
Aimil health care helping in leucoderma यानी सफ़ेद दाग के अगले एपिसोड में हम वादा करते हैं आपसे फिर मुलाकात ज़रूर करेंगे, लेकिन इसके लिए आपको भी वादा करना होगा कि आप खुश रहेंगे, स्वस्थ रहेंगे, मुस्कुराते रहेंगे, क्योंकि हमें आपकी फिक्र है।
For more videos, subscribe to our channel Care World.